Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 9 का जो पेपर है अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए, राजस्थान का स्वतंत्रता आंदोलन एवं शौर्य परंपरा। पिछले साल का प्रश्न है, सॉरी पिछले साल का पेपर है, जिसमें से कई सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहते हैं, क्योंकि इसका सिलेबस लिमिटेड है तो इसके जो क्वेश्चन रहते हैं वो रिपीट होते रहते हैं हर साल। जैसा कि आपने पिछले साल भी देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो हम आपको बता रहे हैं, हर साल इसके क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। आपके ज़िले अलग-अलग हैं तो 3-4 क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, वरना क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं। तो सभी क्वेश्चनों को देखें और याद कर लें। आप सभी को पता ही है अपने राज्य में कितने ज़िले हैं, तो इसलिए, और आपका सिलेबस सेम है तो क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, इसलिए सभी क्वेश्चनों को याद कर लें। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, 1857 की क्रांति के समय उदयपुर रियासत का शासक कौन था? दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान आज़ादी के दीवाने पुस्तक किसने लिखी? आपके ऑप्शन है बाल मुकुंद बिस्सा, सागरमल गोपा, अर्जुन लाल सेठी, प्रताप सिंह बारहठ। सभी क्वेश्चनों के उत्तर आपको एक साथ प्रोवाइड करवाए जाएंगे। अभी आप क्वेश्चन क्वेश्चन देख लें। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, मारवाड़ लोक परिषद की स्थापना कब हुई? फोर नंबर है, मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय कहाँ स्थापित है? फाइव है, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? सिक्स है, संविधान निर्मात्री सभा में बीकानेर के प्रतिनिधि के रूप में किन्हें भेजा गया? सात नंबर है, भगत पंथ के प्रतिपादक कौन थे? आठ नंबर है, भोजी लंबरदार किस किसान आंदोलन से संबंधित हैं? नाइन नंबर है, राजस्थान केसरी समाचार पत्र किसने प्रकाशित किया? दस नंबर है, तुंगा का युद्ध कब हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान करना है आपको। एक तरफ आपको रियासत दे रखी है, दूसरी तरफ पॉलिटिकल एजेंट दे रखे हैं। किस रियासत में कौन से पॉलिटिकल एजेंट थे वो आपको बताना है। तो जो रियासत आपको दे रखी है वो दे रखी है आपको कोटा रियासत, जोधपुर रियासत, भरतपुर रियासत, जयपुर रियासत, उदयपुर रियासत और सिरोही रियासत। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, दोनों को फॉलो करके रखें, जिससे एग्जाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, न्यूज़ वगैरह आपको टाइम से मिल सके। तो आइए बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न से। आठ क्वेश्चन है आपके, हर एक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का है, वन पॉइंट फाइव। पहला क्वेश्चन है, मराठों द्वारा राजस्थान से कौन से दो प्रमुख कर वसूले गए? दूसरा है, नींबू चना हत्याकांड कहाँ व कब हुआ? तीसरा है, अलवर प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई? फोर नंबर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? पाँच नंबर है, एक ही आंदोलन कब व किसने चलाया था? छः नंबर है, राजस्थान टाइम्स समाचार पत्र का प्रारंभ कब, कहाँ व किस भाषा में किया गया? सात नंबर है, अठारह सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में अंग्रेजों की कितनी सैनिक छावनियाँ थी? नाम लिखिए। आठ नंबर है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राजस्थान में हुए किस किसान आंदोलन की तुलना महात्मा गांधी ने जलियांवाला बाग से की है? नेक्स्ट है खंड व, जिसमें आपको लघुत्तरात्मक प्रश्न मिलेंगे। हर एक प्रश्न आपके तीन नंबर का रहेगा, टोटल सात प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे। पहला है, मेवाड़ प्रजामंडल आंदोलन पर प्रकाश डालिए। दूसरा है, उन्नीसवीं सदी में राजस्थान में हुए भील विद्रोह के कारणों को रेखांकित कीजिए। तीन नंबर है, मारवाड़ किसान आंदोलन का वर्णन कीजिए। चार नंबर है, प्रताप सिंह बारहठ कौन थे, स्वतंत्रता आंदोलन में इनकी क्या भूमिका रही? पाँच नंबर है, राजस्थान में अंग्रेजी साम्राज्य के आरंभिक विस्तार को समझाइए। छः नंबर है, राजस्थान में अठारह सत्तावन की क्रांति की असफलता के कारण लिखिए। सात नंबर है, भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के अंतर्गत राजस्थान में समाचार पत्रों की क्या भूमिका रही, बताइए। प्रश्न संख्या जो आगे स्टार्ट हो रही है वह हो रही है खंड स से, जिसमें आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे हैं। हर एक प्रश्न तीन नंबर का है, दो टोटल दो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे खंड से से। पहला है, बिजोलिया किसान आंदोलन पर प्रकाश डालिए। दूसरा है, राजस्थान की जन जागृति में महात्मा गांधी के आंदोलनों का क्या प्रभाव पड़ा, बताइए। नेक्स्ट है खंड द, जिसमें आपके निबंधात्मक प्रश्न है। टोटल आपके तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, हर एक प्रश्न पाँच नंबर का रहेगा और हर प्रश्न में आपको अथवा का क्वेश्चन मिलेगा, यानी कि जो क्वेश्चन आपको आता है दोनों में से कोई एक आपको करना है। तो पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राजस्थान में प्रजामंडलों की भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए अथवा अठारह सौ इक्यावन ईस्वी से 1860 ईस्वी के मध्य राजस्थान में हुए मीणा विद्रोह की प्रमुख घटनाओं का वर्णन कीजिए। दूसरा है, राजस्थान के प्रमुख किसान आंदोलनों की समीक्षा कीजिए अथवा स्वतंत्रता आंदोलन में शाहपुरा के बारह हट परिवार के योगदान को सविस्तार समझाइए। तीसरा नंबर है, राजस्थान में अठारह सत्तावन की क्रांति के दौरान हुए विभिन्न सैनिक विद्रोहों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए अथवा ब्रिटिश शासन द्वारा भारत के राज्यों के प्रति अपनाई गई सहायक संधि प्रणाली की समीक्षा कीजिए। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। सभी क्वेश्चनों को याद कर लें और जो चैनल पर नए हैं या जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you.